हालो फ्रेंस, मैं हूं सरत, हमारा यूट्व चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंस अभी में आपको एक वीडियो देखाता हूँ अब देखिए उसको एक फ्लाट में लिकेज हो रहा था कीचेन में उसका जो नीचे फ्लाट है और उसमें पूरा सिलिंग में विद्ट में आपको बताऊंगा है वह चोटा प्लवाइं मेरे है यहा रहा है और उसको कैसे करना है है इस वीडियो में आपको को बताऊंगा से कइसे लिकेज पहांसे तुरुंत ढाँ था रहा है फाँ जिसको नहीं करो चाहिए है नूस से में 16 भान्याalter इसको प्ताहर या फंकता रहाा है हूं से ने लिकेज कारे तुच्छे Grandpa भूसे को gü्रूरिया रहा ही धाँ टी। और उसके बाद उसको कैसे रेडी करना है मैं आपको देखाता हूँ अगर फ्रेंट्स हमारा चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलना फ्रेंट्स से प्लम्बिंग रिलेटेड वीडियो हमारा चैनल में आगे आपको मिलता रहेगा चलिए शुरू करते हैं फ्रेंट्स लाइक जरूर करना है वीडियो देखने के बाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना है चलिए मैं आपको पहले वो वीडियो देखाता हूँ अब इए विडियो देखा थो पहले हूँ हो रहा है जोब हम अके plumber है हमको कश्चमर बोला कि इस तरह का यह नीची फ्राट में लेकेज हो रहा है वह उसने बोलाया था जो आमने जाके ऊपर फ्रेंट्स कीज़न में वह पहुत जांच करने का बाद जाके मुझे मालूम हुआ कि यहां पर लिकेज किया हो रहा है जो हम ट्याप डालते हैं जो किचन का दो ट्याप लगा रहता है अग्वागड का पॉइंट रहता है फैंस क्या होता है वह त्याप का एक एक एस्टेक्शन निपल फट गया है जब हो जो पानी हलका सा हो रहा है दीरेदे जो भी वर ज़्यादा हो रहा है वह क्या कर रहा है जो हमारा किचन का जो टाइल्स लगा रहता है स्लाब का वह जगा होता है और समय स्लाइब याँटले शिंक का नीची देखा वह ठीक है उपर देखा तो ट्याप को खोलते कि फटा हुआ है जब लीकेज ओ रहा है ऩाइट किया तो मालूम को अगर आम रेडी कर सकते हैं इस्टेक्षन को निकाल के हमको कैसे पता लगा कि इतने आप जो 15-20 दिन हो गया जिसके बस यह लिकेज हो रहा है वह कैसे पता करना है ताकि आपको इमिटेट पता लागे इस्टेक्षन पर फट गया तो आपको इमिटेट पता चलना चाहिए चले मैं देखाता हूं उसको कैसे रेडी करना है कि अब यह जो किचेन ट्याप है यहां पर स्टेल सिंक लगा हुआ है कि अब को अगर लिकेज हुआ तो कैसे पता करना फ्रेंच अब क्या है ना यह एक राक हो चुका है पर पानी क्या है इसका अंदर टाइल्स का जो ग्या एंब करते ही जो आपने पते अबी तो में कैसे नीकलते हैं मैंने या अलैड़ी आई वड़न में इसका वीडियो देयूंगा आप देख सकते हैं इसको काटके कैसे निकालना है और यह निकालने के बाद है यह जो हमारा जो point है CPBC का जो point है यह point को point से लेके यह tiles का जो gap है इसको हमको white cement भरना है friends यह 4 तरब अच्छा से white cement भर दिये तो यह कभी भी leakage नहीं होगा कि अगर leakage हुआ तो भी तो भी पानी बाहर आएगा ताकि यहां जो फ्रांच लगा हुआ यहां से बाहर गिरेगा ताकि पता लग जाएगा कि यहां लिकेज हो रहा है friends यह लिकेज बहुत दिन होने के बाद यह अंदर अंदर से पानी जाके नीचे फ्लाट वाले फ्लाट का इस तरह का पूरा खराब किया वाल्डुप और सभी paint खराब करना शुरू कर देता है friends कभी भी आप ट्याप डाल लोगे जो अपने हमारा जो प्लम्बिंग पॉइंट है जो सी पीवी सी ब्रास से यल्बो लगा हुआ है यल्बो का पास में से लेके टाइल्स का चारो तरब का इस ग्याप को फिल अप करना है एक दोन यह उक्हें घयाओ करते हैं जीदिए त्याक और खोलगों जाता है तहीं यहां से लेकें कि यहां से भूग करना है तैंसी इसके लिए लेना है रठ ब्रास से लेना है पानी ने कभी भी त्याप को जब भी आपने नया ट्याप फिटिंग करोगे पहले प्लग लगा होगा फ्लग खोलने के बाद है यह जो है उसको यह जो ग्याप है पॉइंट का साथ है और इसको मिला के देखें अंदर चला जा रहा है अगर हम इस तरह बहर दिये अगर एस्टेशन नेपल फटा भी तो भी पानी बहर आना शुरू कर देगा इसी तरह का टाइल्स का ग्याप को पहले प्याग कर दना है कभी कभी पॉइंट थोड़ा जादा अंदर रहता है तो भी आपको अच्छा से प्याग करना है कर दो उपर का तरब भी थोड़ा प्याक कर देना है फ्रेंस से क्योंगे आप चारा तरब पॉइंट एल्बो से लेकर चारा तरब ऐसे प्याक कर दिया तो कभी भी लिकेज हुआ तो आपको तुरंद पता लग जाएगा क्योंगी ट्याप का नीचे से जहाँ प्रांज लगा है उससे बाहर थोड़ा पानी आना शुरू कर देगा जिसके विसके आपको तुरंद वह स्ट्रेक्शन अपल को भट गया बोलके पता चल जाएगा या तो किसी को भी कस्टमर को पहले से मालूम हो जाएगा यहां से पानी क्यों वह रहा है तो आपको को बोल सकते नहीं तो फ्रेंट्स यह टाइल्स का निचे निचे से जाके आपको पता ही नहीं जलेगा जब ज़्यादा लिके जो के बाहर आएगा पानी तब आपको पता अब हम ट्याप फिटिंग कर सकते हैं जब भी देखिए अगर एस्टेक्शन लेपर फट गया अगर यह फटा हुआ यह जब हम एस्टेक्शन लगा के अभी इसको टाइट करेंगे अगर यह फटा हुआ तो पानी तुरंत बाहर यहां से आना शुरू हो जाएगा जिसके व स्क्रीन में डाल दूगा और उसमें आपको देख सकते हैं आज के लिए इतना ही है